किंतु हम ये चाहते हैं कि पहले जातिगत जनगणना हो जाए कि किस वर्ग के कितने लोग हैं, ओबीसी वर्ग के कितने लोग हैं, एससी के कितने लोग हैं, जनरल के कितने लोग हैं। उस हिसाब से सरकार, केंद्र सरकार चाहे प्रदेश सरकार जनगणना करवाए और उस हिसाब से आरक्षण दिया जाए कि किस वर्ग के कितने लोगों जो है संख्या में है। और दूसरी हमारी डिमांड है जो हमारे जो लोगों को जो हर साल जो है अपना प्रमाण पत्र बनाना पड़ता है ओबीसी को, तो उसके लिए हम चाहते हैं कि जिस तरह एससी और एसटी का लाइफ टाइम जो है सर्टिफिकेट बनता है, एक बार बनता है उनका, इसी तरह ओबीसी का भी एक बार सर्टिफिकेट बने। और जैसे हमारा सताईस परसेंट आरक्षण है और केंद्र की तरफ से मिल रहा है, जैसे पूर्व में मिलता है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हमें सताईस परसेंट मिल रहा है, किंतु हमारे जितने भी यहाँ medical college, Tanda medical college है, ए, अपना आईजीएमसी है, और भी जितनी यूनिवर्सिटी है, हिमाचल यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर हमें जो है वो शून्य है। वहाँ पर कोई भी हमारे नौजवान बच्चों बच्चियों को जो है वो आरक्षण नहीं मिलता है। तो हमारी सरकार से ये भी डिमांड है कि वो भी किया जाए। और उसमें एक साथ और है कि जितने भी हमारे प्राइवेट सेक्टर है उसमें हमारे नौजवानों के लिए पचास परसेंट आरक्षण दिया जाए। और मुख्य मुद्दा हमारा यही है फिर दोबारा से कि जातिगत जो है वो जनगणना होनी चाहिए। और हम चाहते हैं कि ओबीसी का अलग मंत्रालय हो। आपको पता है कि आज चाहे जनगणना नहीं हुई है, किंतु आज देश में सबसे ज़्यादा ओबीसी वर्ग है। लगभग बावन परसेंट लोग जो हैं वो ओबीसी के हैं, जो कि अनुमानित कहा जाता है। तो हम ये चाहते हैं कि उन लोगों के लिए अलग मंत्रालय बनना बहुत ज़रूरी है, जिसमें कि उन लोगों के हक, हकों की बात हो, उन लोगों की हकीकत की बात हो, उन लोगों के वास्तविक मुद्दों की बात हो, जिसमें कि लोगों को ये लगे कि हमारा अपना काम अपने व्यक्ति के पास जाकर हो, होगा। तो ये चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं आज के जीवन के लिए।
आज जो ज्ञापन भेजा गया है ये मात्र खाना पूर्ति है या जो डिमांड्स उठाई गई है उनको लेके कोई आगामी स्टेप?
देखिए, आज जितने भी हमारे लोग थे वो सारे पदाधिकारी थे। आज उनके सभी पदाधिकारियों को बुलाया गया था और सभी पदाधिकारियों को पूरे प्रदेश में हमने कहा कि पदाधिकारी हमारे उसमें ज्ञापन सौंपेंगे। इसके बाद यदि सरकार नहीं सोचती है तो हम बड़ी जल्दी इस महीने या अगले महीने जो है ओबीसी कांग्रेस जो है प्रदेश स्तरीय एक ओबीसी सम्मेलन करेगी और उसमें अपनी डिमांड्स रखेगी। और प्रदेश में जब कांग्रेस पार्टी की सरकार आएगी, हम अपने नेताओं से, सीनियर लीडरों से ये बात करेंगे कि जो ओबीसी की डिमांड्स हैं वो पूरी की जाएं।
सिटी चैनल के लिए धर्मशाला से Nripjeet Nippy की रिपोर्ट।